अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स, और हम बात कर रहे हैं key skills of successful entrepreneurs की, यानी स्किल्स का मतलब ये है कि वो तमाम चीज़ें जो आपको सीखनी चाहिए। अ, हम पहले बात कर चुके हैं goal setting, information seeking, opportunity seeking, learning और परसिस्टेंस की। फिर हमने बात की थी planning and monitoring, financial intelligence, marketing intelligence और परसुएशन और इन्फ्लुएंस की। कंक्लूड करेंगे हम with quality assurance, efficiency, reading financial statements, marketing and sales, communication skills और नेटवर्किंग पे। सबसे पहले हम बात करते हैं क्वालिटी अश्योरेंस की। ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि आप मार्केट में जा रहे हो और आप ये कहें कि बेशक मैं पैसे कम पे कर रहा हूँ, लेकिन मैं एक बुरी क्वालिटी की या एक सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट परचेज करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ। आप जब भी कोई चीज़ बाय करना चाहेंगे, आप एक अच्छी क्वालिटी प्रोडक्ट बाय करना चाहेंगे। सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स के लिए जो कंपटीशन होता है वो क्वालिटी का ही होता है। आपको क्वालिटी अश्योर करनी पड़ेगी। आप अगर मिसाल के तौर पे अगर तो कोई सर्विस इंडस्ट्री के अंदर है तो भी, और अगर इन केस अगर आप मैन्युफैक्चरिंग के अंदर है तो भी, आपके पास एक असेंबली लाइन होती है ना, जिसके ऊपर आपकी प्रोडक्ट डिज़ाइन हो रही होती है, प्रोडक्ट आपकी डेवलप हो रही होती है। आपको हर एक स्टेज पे ये चीज़ इंश्योर करनी पड़ती है कि प्रोडक्ट के अंदर कोई फॉल्ट नहीं आ रहा, कोई डिफेक्टिव पीस नहीं आ रहा। और वो डिफेक्ट जो है, आपने देखा होगा अक्सर टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ जो हैं अपने डिफेक्टेड पीसेस को अलग कर लेती हैं और सिर्फ जो डिफेक्ट फ्री पीसेस होते हैं उनको ग्लोबल मार्केट के अंदर भेजती हैं। क्यों? उनका कंज्यूमर क्वालिटी कॉन्शियस ज़्यादा है, वो प्राइस कॉन्शियस नहीं है। हमारे यहाँ बाज़ औक़ात हम क्वालिटी भी कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं और प्राइस कॉन्शियस हम थोड़े ज़्यादा होते हैं। बट अगेन, जिस तरह कि हमने पहले कहा था, प्लानिंग और मॉनिटरिंग के अंदर आपके पास बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट है अपनी क्वालिटी को अश्योर करने के लिए। उसके बाद हम अब बात करते हैं एफिशिएंसी की। डे एंड के ऊपर रिसोर्सेज की एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस ही देखी जा रही होती है। देखिए, आपके पास एज एन एंटरप्रेन्योर, ख़ास तौर पर अगर आपने अपना बिजनेस अभी शुरू किया, यानी आपका एक स्टार्टअप है, तो आपके पास तो बहुत ही कम रिसोर्सेज होते हैं। इतने लिमिटेड रिसोर्सेज का वेस्ट आपको हर सूरत में कंट्रोल करना पड़ता है, वो चाहे आपके टाइम का वेस्ट हो, चाहे आपके फाइनेंसेस का वेस्ट हो, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो आपकी सप्लाईज का वेस्ट हो। आपको अपने रिसोर्सेज को बहुत स्मार्टली यूज़ करना पड़ता है ताकि आप अपने रिसोर्सेज की जो वेस्टेज है उसको कम से कम रख सकें। ख़ास तौर पे वो लोग जिनका ताल्लुक टेक्सटाइल से है, उनको अंदाज़ा होगा कि टेक्सटाइल के अंदर जब सप्लाईज इस्तेमाल हो रही होती हैं तो बाज़ औक़ात उनकी कटिंग को भी इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि कपड़े की जो, अ, है लॉट, उसका वेस्ट कम से कम हो, रिसोर्सेज को ज़ाया नहीं किया जा सकता। फिर हम बात करते हैं रीडिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की। हम पहले ही फाइनेंशियल इंटेलिजेंस के बारे में बात कर चुके हैं।
फाइनेंशियल इंटेलिजेंस कहाँ से आती है? फाइनेंशियल इंटेलिजेंस आती है जब आपको सीखना पड़ेगा। क्या सीखना पड़ेगा? आपको सीखना पड़ेगा कि अपने अकाउंट्स किस तरह से मेंटेन करते हैं, यानी आपको लेजर्स बनाने अगर नहीं भी आते तो आप उनको आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होनी चाहिए। इसी तरह trial balances, statement of cash flow, profit and loss account, balance sheet, day end के ऊपर अगर आप ऑप्टिमिस्टिक हैं, अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, आपको इन तमाम चीज़ों को सीखना चाहिए, समझ होनी चाहिए। चाहे ये एक सॉफ्टवेयर आपके लिए सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो है वो प्रोड्यूस कर रहा हो, बट डे एंड के ऊपर आपको अपने अकाउंट्स मेंटेन करने चाहिए। हमने एक पूरा पोर्शन रखा है जिसके अंदर हम आपको सिखाएंगे ये तमाम के तमाम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स किस तरह से बनती हैं, इनकी किन किन जगहों पर अहमियत है और इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बेसिस के ऊपर क्या क्या फैसले किए जाते हैं। इसी तरह डिफरेंट रेशोज़ भी होती हैं। आपकी लिक्विडिटी रेशो क्या है, आपका लीवरेज रेशो क्या है, प्रॉफिटेबिलिटी रेशो क्या है, आपकी एक्टिविटीज़ रेशो क्या है, ये तमाम रेशोज़ भी आपको आपके बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन बता रही होती है। आपने इसी के ऊपर फैसले करने होते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं मार्केटिंग पर। हमने पहले ही कहा था आपके पास मार्केट की एक मार्केट इंटेलिजेंस होनी चाहिए। आपको मार्केटिंग और सेल्स के हवाले से अगर आपने प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग पढ़ी है तो आप फोर पीज़ या सेवन पीज़ से फेमिलियर होंगे। आपकी प्रोडक्ट डिज़ाइन के अंदर कोई इशू नहीं होने चाहिए, चाहे आप कोई चीज़ मैन्युफैक्चर कर रहे हैं या आप सर्विस इंडस्ट्री में हैं। अगर आपने किसी प्रोडक्ट की प्राइस डिसाइड करनी है तो आपको कौन सी प्राइस स्ट्रेटजी अडॉप्ट करनी चाहिए, आपको कॉस्ट बेस करनी चाहिए, साइकोलॉजिकल प्राइसिंग करनी चाहिए, आपको बंडल प्राइसिंग करनी चाहिए। ये सारी स्ट्रैटेजीज भी हम आपको सिखाएंगे। ये बात याद रखिएगा, मार्केटिंग के जितने भी पीस हैं उसमें price is the only P that generates revenue. फिर आ जाती है प्लेस। प्रोडक्ट बना तो ली है, आपने बेचना उसको कहाँ पर है, ये एक बहुत क्रिटिकल डिसीजन होता है। और अगर आपने प्रोडक्ट बना ली है और आपने एक मार्केट भी डिसाइड कर लिया है तो उसको अपने ओरिजिन या अपनी फैक्ट्री से जहां आप बेचना चाहते हैं वहां तक, जिसको हम सप्लाई चेन मैनेजमेंट कहते हैं, वो सप्लाई चेन मैनेजमेंट किस तरह से आप डिज़ाइन करेंगे। लाइकवाइज आपने अपनी प्रोडक्ट को प्रमोट करना है। क्या आप किसी केबल पर ऐड दे देंगे, क्या इतना काफ़ी है? क्या आपको कोई बैनर बनाना है? क्या आपको कोई जो है रोड के अलोंग साइड कोई शो करना है? या आपको अपनी दुकान के बाहर बड़ी बड़ी लाइट्स लगानी है? ये सारी चीज़ें आपने देखी होंगी। जो आप आप मार्केट से गुजर रहे होंगे तो आपने देखा होगा छोटी छोटी दुकानों ने आपकी अटेंशन को अपनी तरफ ग्रैब करने के लिए कुछ ना कुछ किया होता है। ये सारा का सारा तरीक़ाकार प्रमोशन है। जिस तरह बहुत छोटी दुकान है तो वो अपने इलाके की केबल के ऊपर अपना एक ऐड चला देते हैं। आजकल फेसबुक है, आजकल इंस्टाग्राम है, वहाँ पे भी अपने आप को प्रमोट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन डे एंड के ऊपर आपको पता होना चाहिए कि out of the advertising and promotional mix आपको क्या सूट करेगा।
लाइकवाइज ख़ास तौर पर अगर आप अपनी कोई कोई रेस्टोरेंट ओपन करना चाहते हैं या सर्विस इंडस्ट्री में होना चाहते हैं तो फिज़िकल एविडेंस बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। और फिज़िकल एविडेंस पे याद रखिएगा, ख़ास तौर पर अगर आपको रेस्टोरेंट या इस तरह की कोई सर्विस बिजनेस ओपन करना चाहते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपकी, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट आपकी लगती है। So you need to be very very careful कि आपकी फ़िज़िकल एविडेंस यानी आपकी अपीयरेंस, फिज़िकल अपीयरेंस क्या है। उसके बाद आपकी आपकी जो टीम है वो किन लोगों पर मुश्तमिल है, आपने किस तरह से डिस्प्ले करना है। आप बहुत से सैलॉन्स में जाते हैं और वो देखते हैं वो बहुत छोटे सैलॉन्स हैं, लेकिन उन पर जितने भी उनके वर्कर्स काम कर रहे हैं उन सब ने एक यूनिफॉर्म पहना होता है। बहुत अच्छा लगता है, आप भी खुशी खुशी जाते हैं वहाँ काम करते हैं और आपको सिर्फ उनके एक यूनिफॉर्म होने से यूँ महसूस होता है कि जैसे ये क्वालिटी के बारे में बहुत सीरियस हैं। So you have to have a good team and process improvement, यानी डे एंड के ऊपर अगर आपने कोई बिजनेस करना है, प्रोसेस आपको डिज़ाइन करने पड़ेंगे। जब हम मार्केटिंग के फेज़ में जाएंगे तो हम आपको आपसे शेयर करेंगे कि किस तरह किसी भी एक बिज़नेस के लिए, ख़ास तौर पर अगर वो सर्विस बिज़नेस है तो बिज़नेस का सर्विसेज का ब्लूप्रिंट किस तरह बनाया जाता है, इनकी कौन सी प्रोसेस पहले होगा, कौन सा बाद में होगा और कौन सा उसके बाद में होगा। जिस तरह हम कहते हैं कि आपको आफ्टर सेल सर्विसेज दी जाएंगी, तो या इसके अलावा हम बात करते हैं प्री काउंटर्स के या पोस्ट इन काउंटर्स के सर्विसेज के बाद, ये तमाम चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। फिर आ जाते हैं कम्युनिकेशन स्किल्स। हमने पहले ही बात कर दी हुई है कि आपकी इन्फ्लुएंस, आपका परसुएशन, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स और कम्युनिकेशन स्किल्स में आपके वर्बल, नॉन वर्बल सभी जेस्चर्स इन्वॉल्व होते हैं। डे एंड के ऊपर जब आपने मार्केट में मूव करना है और ख़ास तौर पर अपना नेटवर्क बनाना है तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी, बल्कि कम्युनिकेशन स्किल्स ही इन्वॉल्व होते हैं। आखिर में आ गया नेटवर्किंग, और नेटवर्किंग के बारे में आपने एक स्टेटमेंट सुनी होगी, your network is your net worth. क्या आप सही लोगों से जुड़े हुए हैं? क्या आप कामयाब और बेहतरीन लोगों से जुड़े हुए हैं? आपको ये बात याद रखनी पड़ेगी कि आपके इर्द गिर्द आप जिस भी एक मसले में सॉल्व, आप मसले को सॉल्व करना चाहें, आपके इर्द गिर्द वो कम्युनिटी होनी चाहिए। अगर आपको फाइनेंस के बारे में कोई राय लेनी है तो आपके पास क्या वो लोग मौजूद हैं जो आपको अच्छी राय दे सकें? नंबर टू, आपका कोई लीगल इशू है तो क्या आपके पास आपका एक्सेस अच्छे लोगों तक है जो आपको एक अच्छी लीगल एडवाइस दे सकें? प्लस अगर आपके सप्लाईज में कोई इशू है तो क्या आपका ताल्लुक ऐसे चंद और सप्लायर से हैं जो आपको बुरे वक्तों में जल्दी सप्लाईज प्रोवाइड कर सकें?
आपके इर्द गिर्द आपका एक अच्छे लोगों का नेटवर्क होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगेन एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो एक एडिशनल है, that is the digital marketing. आजकल दौर ही डिजिटल मार्केटिंग का है। डिजिटल मार्केटिंग के जितने भी टूल्स हैं उनको ज़रूर सीख, चाहे फ़िलहाल आप इन टूल्स को इस्तेमाल नहीं कर रहे, लेकिन आपको किसी ना किसी एक टूल के बारे में फेमिलैरिटी होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी वर्कशॉप हो रही है डिजिटल मार्केटिंग के बारे में, ज़रूर जाएं और उसको अटेंड करें। डे एंड के ऊपर इसको कंक्लूड इस तरह से करते हैं कि हमने स्किल्स uh, यानी वो तमाम चीज़ें जो हमें सीखने की अशद ज़रूरत है अगर हम अपने बिज़नेस को एक सस्टेनेबल बिज़नेस बनाना चाहते हैं और एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स होना चाहते हैं। इसमें आप आइडेंटिफाई कीजिए कि आपके बिज़नेस के लिए फ़िलहाल कौन से स्किल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं जो इनएविटेबल हैं, आपको ज़रूर सीखने चाहिए। बाकी skills with the passage of time develop हो ही जाएंगे। See you in the next video.